नमस्कार, Electrical Zindagi में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम लोग बात कर रहे थे Environmental Studies के previous year Question paper series के बारे में। इस सीरीज़ में मैं आपको बता रहा था कि जो भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पेपर्स हमारे हैं बीटीयूपी में पूछे गए हैं, उनके बारे में हम लोग डिस्कशन कर रहे थे। लास्ट वीडियो लेक्चर में हमने लेसन फोर्थ के बारे में समझा था, जिसमें हम लोगों ने बात किया था सॉइल पॉल्यूशन के बारे में। सॉइल पॉल्यूशन क्या होता है, किस तरीके से ये फैलता है, कौन कौन से कारण और किस तरीके से कम किया जा सकता है। इसी से रिलेटेड मैंने दो वीडियोज़ आपको अपलोड किया था। आप आशा करूँगा कि आपने वो देख लिया होगा। वहाँ से सॉइल पॉल्यूशन से रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बनेंगे वो उतने वीडियो में कवर हो जाएंगे। आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Noise Pollution के बारे में। ये मैं आपको एक वीडियो डिलीवर करूंगा जिसमें Noise Pollution से रिलेटेड जितने भी हमारे क्वेश्चन बन सकते हैं उसके मैं थ्योरेटिकली आपको बता दूंगा, और आप के एग्जाम सेंटर में जितने भी Noise Pollution से रिलेटेड क्वेश्चन आएंगे आप उन्हें ईजिली हैंडल कर सकते हैं। तो चलिएगा दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करते हैं। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो बिल्कुल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। दोस्तों के साथ में अपने इस वीडियो को जरूर से जरूर शेयर करिएगा। Noise Pollution के बारे में हम लोग समझ लेते हैं। देखिएगा दोस्तों, यूं तो मैं आपको रटने के लिए ये परिभाषा आपको बता सकता हूं, लेकिन थोड़ा सा Noise Pollution के बारे में मैं आपको एक्सप्लेन करना चाहता हूं। देखिए, Noise Pollution क्या होता है कि मान लीजिए ये हमारा स्पीकर है, ठीक है, ये स्पीकर है, इससे गाना हमारा बज रहा है, ठीक है, इससे गाना बज रहा है और यहाँ पे हमारे बच्चे नाच रहे हैं। यहाँ पे कई सारे हमारे बच्चे हैं नाच रहे हैं। थोड़ा सा समझने की कोशिश करिएगा, मैं थोड़ा सा एग्जांपल दे रहा हूँ ताकि आप कभी भी Noise Pollution को ना भूल सकें। तो यहाँ पे कई सारे बच्चे हमारे नाच रहे हैं इसी तरीके से, और यहाँ पे एक बुजुर्ग आदमी है जो कि हमारे खटिया में पड़ा हुआ है, जो हमारे खटिया होती है गाँव में, उसमें हमारा पड़ा हुआ है और इसकी तबीयत काफ़ी ज़्यादा ख़राब है। अब यहाँ से स्पीकर से आवाज़ निकल रही, गाने बज रहे हैं और ये बच्चे इसमें नाच रहे हैं। इन बच्चों के लिए जो आवाज़ है ये क्या है, मधुर ध्वनि है, तभी तो ये बच्चे नाच रहे हैं। लेकिन इस व्यक्ति, जो बूढ़ा व्यक्ति है, इसके लिए ये जो आवाज़ है इसके लिए कोई काम की नहीं है, ये इसका मनोरंजन नहीं कर रही है, बल्कि इसको उल्टी ही काट रही है, या आप कह सकते हैं कि इसको परेशान कर रही है। तो ये इस व्यक्ति के लिए Noise Pollution हो सकता है। तो मतलब कि आप एक चीज़ क्या समझें कि एक स्पीकर से निकलने वाली आवाज़ किसी के लिए मधुर ध्वनि भी हो सकती है और वही आवाज़ किसी के लिए Noise Pollution भी हो सकती है। तो वही चीज़ मैंने यहाँ पे अपने लिखा हुआ है कि हर व्यक्ति की नज़रों में ध्वनि प्रदूषण एक अलग परिभाषित है, मतलब कि ध्वनि प्रदूषण की एक अलग परिभाषा है, पर सभी से के मतों के अनुसार कहा जा सकता है कि वह ध्वनि जिससे किसी भी व्यक्ति का अहित हो रहा हो या किसी के स्वास्थ्य पर बुरा प्रभाव पड़ रहा हो, वह ध्वनि उस व्यक्ति के लिए ध्वनि प्रदूषण है। शायद वह ध्वनि किसी दूसरे के मनोरंजन कर रही हो। तो वही चीज़ मैंने यहाँ पे आपको मेंशन किया हुआ है। आशा करूँगा कि ये चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी। एग्जाम्पल में मैंने आपको बताया है कि जैसे बैंड बा, बाजे के साथ में जो बारात जाती है, बाराती तो बहुत खुश होते हैं, लेकिन जिस मोहल्ले से गुजरती है उस मोहल्ले में यदि कोई बुजुर्ग व्यक्ति या फिर कोई बीमार व्यक्ति, तो उसको वो कटु लगती है। तो उस समय में क्या होता है कि उस व्यक्ति के लिए वो ध्वनि प्रदूषण है, लेकिन जो बाराती जा रहे हैं उनके लिए वो मनोरंजन का कारण है। तो और साथ में आप देख सकते हैं कि पटाखों का फूटना, पटाखे आपके लिए तो बहुत अच्छे लगते हैं, लेकिन जानवरों के लिए क्या है, वो ध्वनि प्रदूषण हो जाती है। तो इस तरीके से हमारे ध्वनि प्रदूषण को परिभाषित किया जा सकता है, ठीक है। अब ध्वनि प्रदूषण की तीव्रता बेल या डेसीबेल में मापा जाता है। तो एक डेसीबेल जो होता है वो is equal to one upon ten bel के बराबर होता है। इसे अगर आप लिख देंगे तो एग्जामिनर के ऊपर बहुत अच्छा आपका इफेक्ट पड़ने वाला है। साथ ही में आप इसे भी पॉइंट को जरूर जरूर मेंशन करिएगा अपने आंसर में कि मानव के कान की सुनने की क्षमता बीस हर्ट्ज से लेकर के बीस हज़ार हर्ट्ज तक की होती है। बीस हज़ार हर्ट्ज के से ज़्यादा ज़्यादा की ध्वनि ध्वनि प्रदूषण का मुख्य कारण बन सकती है। मतलब कि जो बीस हज़ार हर्ट्ज से जो ज़्यादा ध्वनि होगी वो हमारा ध्वनि प्रदूषण का मुख्य कारण बन सकती है, या फिर इनके बीच में भी ध्वनि जो होगी वो हमारी ध्वनि प्रदूषण का कारण बन सकती है। तो चलिए अभी हम बात कर लेते हैं कि ध्वनि प्रदूषण के कौन-कौन से हमारे स्रोत हैं जिनकी वजह से ध्वनि प्रदूषण होता है। तो ध्वनि प्रदूषण के हमारे मेनली दो हमारे स्रोत होते हैं। एक नेचर, नेचर के कारण हमारा Noise Pollution होता है और एक आर्टिफिशियल मतलब कृत्रिम रूप से हमारा ध्वनि प्रदूषण होता है। तो नेचर की वजह से किस वजह से ध्वनि प्रदूषण हो रहा होता है? जब ज्वालामुखी फूटती तो ज्वालामुखी फूटने के साथ में कई लावा होता है, लावा वगैरह से क्या होता है हमारा वाटर पॉल्यूशन होता है, साथ में एयर पॉल्यूशन भी होता है और साथ में हमारा Noise Pollution भी होता है। तो यहाँ पे आप ज्वालामुखी विस्फोट को लिख सकते हैं नेचुरल में। अब बाकी बादलों के गर्जन से भी हमारा ध्वनि प्रदूषण होता है। इन सभी को ज़्यादा एक्सप्लेन करने की जरूरत नहीं क्योंकि ये बेसिक टर्म्स हैं, आप जानते हैं बचपन से। उल्का पिंड के गिरने से भी ध्वनि प्रदूषण होता है। भूकंप के कारण आई तबाही से भी मंजिल वगैरह जो ढह जाती हैं तब ध्वनि प्रदूषण होता है। इसी तरीके से अगर आर्टिफिशियली बात करूं तो मैं इंडस्ट्री इसके मशीनरी कर, जो होती हैं वहाँ से भी हमारा ध्वनि प्रदूषण होता है। विवाह समारोह में जो बैंड बाजे वगैरह बजते हैं उनमें से हमारा ध्वनि प्रदूषण होता है। साथ में रेडियो हो गया या फिर टीवी हो गया तो इन सबसे भी हमारा ध्वनि प्रदूषण होता है। पटाखों के विस्फोटों से ध्वनि प्रदूषण होता है। फायरिंग वगैरह जो होती है पुलिस वगैरह करती हैं या आर्मी वगैरह करती हैं, और साथ में आप देखते हैं कि पहले तो होता था कि विवाह समारोह में फायरिंग होती थी तो उनसे भी हमारा ध्वनि प्रदूषण होता है। यातायात तो हमारा मेन कारण ही है ध्वनि प्रदूषण का। तो ये सभी मेन हमारे रीज़न है कि ध्वनि प्रदूषण किस तरीके से हो रहा होता है। तो मैंने दो कैटेगरी में डिवाइड कर दिया है, आप इन्हें लर्न कर सकते हैं। अभी हम लोग बात कर लेते हैं कि ध्वनि प्रदूषण के ऐसे कौन-कौन से इफेक्ट हैं जो हमें हानिकारक देखने को मिलते हैं। तो शोर के कौन-कौन से ऐसे प्रभाव हैं। अगर शोर ज़्यादा होता है, ध्वनि प्रदूषण ज़्यादा होता है तो इससे हमारे मानव की सुनने की जो क्षमता होती है वो कम हो जाती है। साथ में मानव में जो क्रोध होता है, चिड़चिड़ापन आप कह सकते हैं, वो भी उत्पन्न हो जाता है। हृदय रोग मानव में आ जाता है। रक्तचाप जो high blood pressure, low blood pressure का जो रोग होता है वो हमारा उत्पन्न हो जाता है। साथ में अगर ध्वनि प्रदूषण में ज़्यादा है, मतलब कि नॉइज़ ज़्यादा हो रही है, तो आत्मविश्वास में कमी आती है, कार्य क्षमता में कमी आती है, एकाग्रता में कमी आती है, भवनों में दरारें पड़ जाती हैं ज़्यादा ध्वनि प्रदूषण में, अनिद्रा में कमी आती है। और अगर कोई गर्भवती महिला है, मतलब कि प्रेग्नेंट लेडी है, तो उसके ऊपर भी काफ़ी बुरा इफेक्ट पड़ता है ध्वनि प्रदूषण का। तो ये सभी हमारे क्या होते हैं, इफेक्ट होते हैं ध्वनि प्रदूषण के कारण। अब बात कर लेते हैं कि हमारे कौन-कौन से ऐसे हमारे काम हैं जिनकी वजह से हम लोग ध्वनि प्रदूषण को रोक सकते हैं। तो इनको मैंने बेसिकली थ्री उसमें कैटेगराइज किया हुआ है पार्ट्स में। यहाँ पे देख सकते हैं कि अगर हम कंट्रोल एट सोर्स, मतलब कि जो हमारा वो है रीज़न है जिस वजह से हमारा हमारा स्रोत है जो ध्वनि प्रदूषित कर रहा है, उस पर हम लोग कंट्रोल कर सकते हैं। कंट्रोल एट मीडियम या फिर कंट्रोल एट रिसीवर, तो इन तीनों पे कंट्रोल करके हम अपने ध्वनि प्रदूषण को कम कर सकते हैं। एग्जाम्पल के लिए अगर मैं बताऊं कि अगर मान लीजिए ये जो इस बाजे से ध्वनि हमारी निकल रही वो इस वृद्ध व्यक्ति के लिए हमारे लिए ध्वनि प्रदूषण है, राइट। मैंने यही तो अभी आपको एग्जांपल में बताया था। तो ये जो ध्वनि प्रदूषण हो रहा है तो इसको हम लोग किस तरीके से कंट्रोल कर सकते हैं। एक तो हम ये काम करें कि इस बाजे की ध्वनि को हम कम कर दें तो हमारा ध्वनि प्रदूषण कम हो जाएगा। लेकिन बच्चों ने कहा सर बाजे की तो ध्वनि कम नहीं होगी, तो हम एक काम करें कि इन दोनों के बीच में हम लोग एक दीवार बना दें काफ़ी लंबी सी, तो हमारी ध्वनि प्रदूषण कम हो जाएगा। लेकिन दीवार बनाना तो सही नहीं है। तो या फिर ध्वनि प्रदूषण को कम करने के लिए हम इस बुजुर्ग व्यक्ति को ही उठा के किसी जगह और रख दें तो हमारा ध्वनि प्रदूषण कम हो जाएगा, ठीक है ना। तो इस तरीके से हम लोग तीन मेथड होते हैं कि या तो स्रोत में हम लोग कुछ बदलाव कर दें, या तो फिर हम लोग बीच के मीडियम में कुछ बदलाव कर दें, या तो फिर हम लोग जो हमारा श्रोता है, रिसीवर है, उसी के स्थिति में कुछ बदलाव कर दें। तो इस तरीके से हम लोग ध्वनि प्रदूषण को क्या कर सकते हैं, कंट्रोल कर सकते हैं। तो वही चीज़ यहाँ पे भी लिखा हुआ है कि रोकथाम में कि कंट्रोल एट सोर्स, मतलब कि स्रोत पे कंट्रोल करके, मीडियम पे कंट्रोल करके और हमारे रिसीवर पे कंट्रोल करके। स्रोत पर किस तरीके से कंट्रोल करेंगे, लुब्रिकेंट का इस्तेमाल करके। मशीनरी जो होती है हमारी, ये हमारी जो मशीन होती है, ये हमारा साफ्ट है और ये हमारी मशीन है, ये साफ्ट जो है वो रोटेट कर रहा होता है। तो इस रोटेशन में क्या होता है कि यहाँ पे अगर फ्रिक्शन होगा, मतलब घर्षण हो रहा होगा, तो क्या करेगी मशीन, ये आवाज़ करेगी। तो अगर यहाँ पे हम लोग लुब्रिकेंट मतलब कि ग्रीस वगैरह यूज़ कर लेंगे तो क्या होगा कि इससे आवाज़ आना कम हो जाएगी। तो लुब्रिकेंट का इस्तेमाल करके हम ध्वनि प्रदूषण को कम कर सकते हैं। ध्वनि प्रदूषक जो शोषक होते हैं उसका इस्तेमाल करके हम लोग ध्वनि प्रदूषण को कम कर सकते हैं, जैसे सीसा, प्लास्टर, ईंट वगैरह का इस्तेमाल करके ध्वनि प्रदूषण को कम किया जा सकता है। साथ ही में कंट्रोल एट मीडियम, तो दूरी बढ़ा के हम लोग ध्वनि प्रदूषण को कम कर सकते हैं। बिल्डिंग के लेआउट ऐसा बनाया जाए कि ध्वनि प्रदूषण कम लगे। डायरेक्शन के बदलाव में अगर ये मान लीजिए कि ये था एग्जाम्पल, मैं आपको फिर से दिखाता हूँ कि यहाँ से क्या हो रहा था कि ये बाजा बज रहा था और इस वृद्ध व्यक्ति को परेशान कर रहा था। तो हम क्या करें, इस बाजे का दिशा अगर बदल दें तो कई हद तक कि हमारे जो इसको परेशानी हो रही थी वो हमारी कम हो जाएगी। तो इस तरीके से क्या कहते हैं, कह सकते हैं कि ध्वनि प्रदूषण के डायरेक्शन के बदलाव करके हम लोग ध्वनि प्रदूषण को कम कर सकते हैं, ठीक है। या फिर हमारा थर्ड मेथड होता है कि कंट्रोल एट रिसीवर, रिसीवर पर कंट्रोल करके भी हम लोग ध्वनि प्रदूषण को कम कर सकते हैं। मतलब कि ध्वनि के ध्वनि रोधक हेलमेट लगा दें, जो इस वृद्ध व्यक्ति है इसके कानों में कुछ ऐसी चीज़ लगा दें जिससे इसे ध्वनि ना सुनाई दे, तो इस वृद्ध व्यक्ति के लिए ध्वनि प्रदूषण कम होगा ना।
वही चीज़ें ध्वनि प्रदूषक जो हेलमेट होता है, ध्वनि रोधक हेलमेट, उसको लगा करके ध्वनि प्रदूषण को कम किया जा सकता है और लोगों के को शिक्षित करके भी ध्वनि प्रदूषण कम किया जा सकता है। अगर इन बच्चों को हम लोग थोड़ा सा शिक्षा दे दें कि नहीं बाबा बूढ़े हैं या ऐसी कोई हम शिक्षा दे दें, तो इस तरीके से भी हम ध्वनि प्रदूषण को कम कर सकते हैं। तो आशा करूँगा जो मैंने आज का टारगेट लिया था कि आपको ध्वनि प्रदूषण के बारे में बता दूँगा चीज़ें किस और स्रोत जो होते हैं वो बता दूँगा, और साथ ही में जो प्रभाव होते हैं ध्वनि प्रदूषण के वो आपको बता दूँगा, और साथ ही में जो रोकथाम करने के तरीके हो सकते हैं वो आपको बता दूंगा। ये सभी चीज़ें मैंने आपको बता दी हैं और आपको चीज़ें समझ में भी आई होंगी। तो चलिएगा, आपसे बस केवल एक ही निवेदन है कि वीडियो को अपने दोस्तों के साथ में शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। अगर कोई भी माइंड में आपके डाउट एंड क्वेरी बनती है या फिर वीडियो के रिगार्डिंग सजेशन है तो आप वो मुझे बता सकते हैं। मेरे social media अकाउंट में सभी का लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मैंने मेंशन कर दिया है। और साथ ही में अगर आपके पास Environmental Studies की बुक नहीं है तो आप डाउनलोड कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर भी मैंने डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर दिया, तो आप जाकर वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिएगा दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ में। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।